Hii friends, कैसे हो आप सब? वेलकम और welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ सीरा। तो ये सीरा का रेसिपी बहुत ही इजी है और बहुत ही कम घी में बन जाता है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे आधा कप आटा और आधा कप बेसन लेना है और उन दोनों चीज़ को मिला करके ड्राई रोस्ट करना है। फ्लेम लो टू मीडियम में रहेगा, हाई मत कीजिएगा। तो इसको रोस्ट होने में 15 मिनट्स लग जाएंगे। इसका कलर एकदम गोल्डन हो जाएगा, तब तक आपको इसको रोस्ट करना है। और इसको जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा तो इसमें एक बहुत अच्छा सा फ्रेगनेंस आने लगेगा, तो आपको पता चल जाएगा ये रोस्ट हो गया है। तो 15 मिनट्स हो गए हैं, अच्छे से रोस्ट हो गया है। तो मैंने फ्लेम को यहाँ पे बंद कर दिया है। तो मैं इसको यहाँ ठंडा करके स्टोर करके रखूँगी, क्योंकि मुझे ये इसका सीरा सुबह बनाना है। रोस्ट करके रखने से सुबह बहुत ही इंस्टेंट सीरा बन जाता है, आपको हड़बड़ी नहीं होती है, वरना बहुत टाइम लग जाता है सीरा बनाने में। तो ये एक बहुत अच्छा ट्रिक है इंस्टेंट सीरा बनाने के लिए। आप सिंपली रोस्ट करके रख लीजिए आटा और बेसन को, और जब आपको मन हो आप तब बना के खा सकते हो। तो मैंने रात को यहाँ पे बादाम भिजा के रख दिया था। तो मैंने यहाँ पे 30 पीसेस करीब बादाम के भिजाए थे, उसको रात को अच्छे से गर्म पानी में भिजा दिया था ताकि सुबह इजी हो छीलने में। तो आप इसको छील करके मिक्सी के जार में डाल लिया है और उसको तकरीबन 3 चम्मच दूध के साथ पीस के एक पेस्ट बना लेना है। बहुत ही फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरापन रखना है ताकि एक अच्छा टेक्सचर आ जाए सीरा में। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है और एक स्पून लिया है। तो मैंने यहाँ पे छोटा स्पून लिया है। तो मैंने मेज़र करके यहाँ पे 6 टीस्पून घी के डाले हैं। अगर आप बड़ा चम्मच ले रहे हो, बड़ा स्पून ले रहे हो तो सिर्फ 3 स्पून डालिएगा। मैंने यहाँ पे छोटा चम्मच लिया है इसलिए मैं 6 चम्मच डाल रही हूँ। अब इस घी में बादाम का पेस्ट डाल लेना है। तो इसको डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंडर को धो लेंगे और बाकी का जो भी उसमें लगा हुआ था वो भी मिला लेंगे इसमें और इसको अच्छे से चलाते हुए पका लेना है। पूरा एकदम इसको गाढ़ा कर लेना है। तो इसको पूरा गाढ़ा होने में तकरीबन 10 मिनट लग जाएंगे। तो आप मीडियम फ्लेम रखिएगा और इसको कंटिन्यूसली स्टीर करते हुए एकदम थिक कर लीजिएगा। तो देखिए धीरे धीरे थिक होते जा रहा है, इसका जो भी पानी है ख़त्म होते जा रहा है। तो देखिए ये पूरा थिक हो चुका है। तो अब इसमें मैंने जो आटा और बेसन को रोस्ट करके रखा था रात को, वो मिला लेना है और अच्छे से एक मिक्स दे देना है इसको, ताकि आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए पूरा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी और इलायची पाउडर। तो इलायची पाउडर फ्लेवर के हिसाब से आप डाल सकते हो, अगर आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाला है।
और आपके पास अगर इलायची पाउडर नहीं है तो सिंपली गोटा इलायची को छील करके उसके दाने को कूट लीजिए और वो डाल लीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे जिस कप से मेज़र करके आटा डाला है उसी कप से मेज़र करके एक कप चीनी डाला है। और यहाँ पे मैंने चार बाटी उसी बाटी से नाप करके चार बाटी पानी डाला है। तो मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा, जो बाटी से आप आटा बेसन ले रहे हो उसी बाटी से चीनी भी लीजिएगा। जितना बेसन आटा ले रहे हो उतना ही चीनी लेना है और उसका चार गुना आपको पानी लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप मिक्स करोगे तो धीरे धीरे इसमें जो भी लम्स है सब ख़त्म हो जाएगा। तो इस वक्त आप फ्लेम को थोड़ा हाई कर लीजिए और कंटिन्यूसली इसको स्टीर करते रहिए तो ये धीरे धीरे अपने आप गाढ़ा होने लगेगा। तो देखिए काफ़ी थिक हो चुका है। तो इसको बहुत ज़्यादा थिक नहीं करेंगे क्योंकि इसको हम रखेंगे तो ये अपने आप धीरे धीरे और गाढ़ा हो जाएगा। तो देख लीजिए कंसिस्टेंसी कैसी रखी है मैंने। उसके बाद मैंने इसको एक हॉट केस में डाल लिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा ना हो। तो इसके ऊपर हम बादाम से थोड़ा गार्निश कर लेंगे। तो यहाँ मैंने कटर ले लिया है, ये ड्राई फ्रूट कटर है। तो बहुत ही ईजिली इससे कुछ कोई भी तरह के ड्राई फ्रूट्स ग्रेट हो जाते हैं। जिस शेप में चाहिए, आपको पतला चाहिए, मोटा चाहिए, लंबा चाहिए, हर तरह से हो जाते हैं। बहुत ही हेल्पफुल है ये टूल, काम को एकदम आधा कर देता है। तो ये मैंने ऑनलाइन अमेज़न से परचेज़ किया था, मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आप इसे चीज़, चॉकलेट और भी चीज़ ग्रेट कर सकते हो, सिर्फ ड्राई फ्रूट्स के लिए नहीं है ये, और भी चीज़ इससे ग्रेट हो जाता है। और बहुत ही ईजी है यूज़ करना। सिंपली आपको जो ब्लेड यूज़ करना है वो डाल लेना है और इसके ऊपर ये इसका जो कवर है उसको लगा लेना है और ड्राई फ्रूट्स आपको जो भी ग्रेट करना है वो डाल लीजिए और इसको सिंपली घुमाना है। विद इन ए सेकेंड इतना अच्छा इसमें ग्रेट हो जाता है। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है इसको यूज़ करना, बहुत ही कन्वीनियंट है, तो काम एकदम आधा हो जाता है। तो ये किचन में मस्ट है प्रोडक्ट है, मैं तो बोलूँगी। तो मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। मैंने यहाँ पे पाँच छः बादाम लिया था, उसी को ग्रेट किया है। तो देखिए कितने अच्छे से इसने ग्रेट कर दिया है बादाम को। तो चलिए इसको गार्निश कर लेते हैं सीरा के ऊपर। और आप चाहो तो इसके ऊपर काजू को भी ग्रेट करके डाल सकते हो, जो आपको पसंद हो आप वो डाल लीजिए। और मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर और डाल रही हूँ ऊपर से। तो ये सीरा अब रेडी हो चुका है। गर्मा गर्म इसको सर्व कीजिए, इंजॉय कीजिए छोला पूरी के साथ। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा आपको ये इंस्टेंट शीरा की रेसिपी कैसी लगी। इंस्टेंट इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अगर आधा प्रिपरेशन आप रात को करके रख लेते हैं तो सुबह बहुत ही ईजी है और बहुत ही फटाफट बन जाता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.